नमस्कार देवियों और सज्जनों, आज की हम इस वीडियो में बात करेंगे एक ट्रेंडिंग टॉपिक जो है काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, BoycottKareenaKhan इसके बारे में। ओके, ये जो है एंटरटेनमेंट में ट्रेंडिंग चल रहा है, थोड़ी टाइम पहले यहाँ पर इसमें भी ये ट्रेंडिंग में चल रहा था, लेकिन अभी फिलहाल कुछ और आ गया है, के पॉप कोरियन पॉप स्टार जो है उनके ऊपर आ गए। लेकिन ट्रेंडिंग में ये फिलहाल अभी भी आ, मतलब एंटरटेनमेंट में अभी भी फिलहाल ये ट्रेंडिंग में ही चल रहा है। ओके, इसके बारे में देख लेते हैं कि क्या रीजन है कि भैया बॉयकॉट करने की बात हो रही है करीना खान की। रीजन ये है कि इन्होंने 12 करोड़ रुपए की मांग की है एक रोल प्ले करने के लिए। Ramayana जो बन रही है उसके अंदर माता सीता का रोल करने के लिए इन्होंने 12 करोड़ रुपए की मांग की है। अब देखने वाली बात यह है कि भैया क्या इनकी मांग पूरी की जाएगी, और लोगों ने भारी मात्रा में इनका विरोध करना शुरू कर दिया है। बहुत टाइम से Kareena Kapoor Khan आ, मतलब कि हैशटैग BoycottKareenaKhan ये जो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। ओके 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 मैं ज़्यादा पीछे जा रहा हूँ, कुछ और ना खुल जाए। आप देखिए कि आप अपने अकॉर्डिंग किसको फॉलो करते हैं, आप किसको सपोर्ट करते हैं, वो आपकी अपनी निजी राय है। और यहाँ पर मैं अपनी कोई राय नहीं दे रहा हूँ, ये एक ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा था तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। ट्विटर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ये वायरल हो रहा है, मतलब ट्रेंड में चल रहा है। अब रीज़न कुछ और भी हैं इसके साथ साथ कि जैसे ये प्लैकेट लेके खड़ी हो जाती थी कि भैया मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि मैं हिंदुस्तान में हूँ, तो ऐसे ऐसे इन्होंने कारनामे कर रखे हैं। और बाकी कई जगह पर ये चुप नजर आई हैं, ऐसा बहुत सारे लोगों का कहना भी है। ओके, इसके बावजूद नेपोटिज्म को लेकर इनके ऊपर काफ़ी बार मतलब ऐसा कहता है इन्होंने जैसा बयान दिया नेपोटिज्म को लेकर यहाँ पर। और एक और यहाँ पर एक न्यूज़ कटनी न्यूज़पेपर की कटिंग थी, वो मुझे मिल नहीं रही है। ओके ओके मिल गई मिल गई मिल गई। ओके, Ramayana पर बन रही फिल्म के फिल्म में सीता बनेगी करीना, डिमांड की 12 करोड़ फीस, ऐसी है चर्चा। खबरों की माने तो भैया Kareena Kapoor Khan जल्द ही सिल्वर स्क्रीन पर सीता का किरदार, जैसे इन्होंने माता सीता लिखना था इन्होंने लिखा नहीं, सीता का किरदार, माता सीता का किरदार निभाती नजर आएंगी। इस फिल्म के लिए करीना ने 12 करोड़ रुपए की मांग की है। रीजन ये है कि वो ऑलरेडी काफी सारी मूवीज में जो है, दो I think दो मूवीज में वो बिजी चल रही हैं, जिसके चलते इनके पास टाइम नहीं है। ओके, यहाँ पर देख सकते हो वीरे दी वेडिंग 2 और हंसल मेहता की फिल्म में वो ऑलरेडी बिजी हैं जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसलिए उन्होंने 10 करोड़ से भी ज़्यादा की रकम की मांग की है, क्योंकि इनको टाइम लगेगा इस रोल के लिए। पहले दीपिका पादुकोण का नाम सामने आया था, अब Kareena Kapoor Khan का नाम सामने आ रहा है। अभी पक्का नहीं है कि भैया यही करने वाली हैं, और कुछ जो लोग हैं यहाँ पर वो कंगना रनौत को भी सपोर्ट कर रहे हैं कि इनसे बेटर कोई नहीं हो सकता एक्टिंग के मामले में। वो तो देखो यार, ये तो जाहिर सी बात है कि इतनी बार नेशनल अवार्ड ये जीत चुकी हैं कंगना रनौत, Kareena Kapoor Khan इनके कंपैरिजन में तो कहीं पर भी नहीं आ, मतलब कंपैरिजन कर ही नहीं सकते, इतनी ज़बरदस्त एक्टिंग करती हैं कंगना रनौत। वो अलग अलग बात हो सकती है कि भाई जो ये हैं कंगना रनौत, इनके ट्वीट कभी कभी ऐसे होते हैं कि आउट ऑफ द बॉक्स ही सोच लेती हैं, तो वो एक अलग सोच होती है, लेकिन एक्टिंग के मामले में इनका कंपैरिजन नहीं कर सकते। Bollywood के शायद कोई एक्ट्रेस विद्या बालन हैं जो बहुत बड़ी एक्टिंग करती हैं, लेकिन करीना कपूर उनके सामने नहीं, बिल्कुल भी नहीं टिक सकती। तो खैर ये था आज का ट्रेंडिंग टॉपिक, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बता देना। और बाकी ये वीडियोस जो है मैं चला नहीं सकता, पता नहीं इसके कुछ भी कॉपीराइट आ सकते हैं। और साथ ही साथ सुशांत सिंह राजपूत को लेकर भी यहाँ पर जो आ, कह रहे हैं, जैसे यहाँ पर Bollywood plotted to kill S S R Sushant Singh Rajput, मतलब Bollywood ने Bollywood ने Bollywood ने मार दिया है सुशांत सिंह राजपूत को, इसके लेकर भी बहुत ज़्यादा ये चीज़ें हैं वायरल हो रही हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। आप अपनी राय प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट।